Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको मंगलवार हनुमान जी के व्रत की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप मंगलवार का व्रत करते हैं और साथ में कहानी भी सुनते हैं तो आपको इसका फल दुगना मिलेगा। तो कहानी इस प्रकार है। एक बार की बात है, एक गांव में एक बुढ़िया रहती थी। वह मंगल देवता को अपना इष्ट मानकर सदैव मंगलवार का व्रत रखती थी और हनुमान जी का पूजन किया करती थी। उसके एक पुत्र था जो मंगलवार के दिन ही पैदा हुआ था। इस कारण उसने अपने पुत्र का नाम मंगलिया रखा था। मंगल देव के दिन न तो घर को लीपती थी और न ही पृथ्वी को खोदा करती थी। एक दिन मंगल देवता उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेने के लिए उसके घर में साधु का रूप बनाकर आए और द्वार पर आवाज़ लगाई। बुढ़िया ने कहा, महाराज क्या आज्ञा है? साधु कहने लगा कि बहुत भूख लगी है, भोजन बनाना है, इसके लिए तुम मुझे थोड़ी सी पृथ्वी लीप दो तो तुम्हारा पुण्य होगा। यह सुनकर बुढ़िया ने कहा, महाराज आज मंगलवार का व्रत है, इसलिए मैं चौका नहीं लगा सकती। कहो तो जल का छिड़काव कर दूं, उस पर भोजन बना लें। साधु कहने लगा कि मैं गोबर से लीपे हुए चौके पर ही खाना बनाता हूँ। बुढ़िया ने कहा, पृथ्वी लीपने के सिवाय कोई और सेवा हो तो आप मुझे बताइए, मैं उसके लिए तैयार हूँ। तब साधु ने कहा कि सोच समझ कर उत्तर दो, जो कुछ भी मैं कहूँगा वह तुमको करना पड़ेगा। बुढ़िया कहने लगी, महाराज पृथ्वी लीपने के अलावा तो आप जो आज्ञा देंगे मैं उसका पालन करूँगी। बुढ़िया ने ऐसे तीन बार वचन दे दिया। तब साधु कहने लगा कि तू अपने लड़के को बुलाकर औंधा लिटा दे, मैं उसकी पीठ पर भोजन बनाऊंगा। साधु की बात सुनकर बुढ़िया चुप हो गई। तब साधु ने कहा कि बुला ले लड़के को, अब सोच विचार क्यों करती है? बुढ़िया ने मांगलिया मंगलिया कहकर पुकारने लगी। थोड़ी देर बाद उसका लड़का आ गया। बुढ़िया ने कहा, जा बेटे, तुझको बाबा जी बुलाते हैं। लड़के ने बाबा जी से जाकर पूछा कि क्या आज्ञा है महाराज? बाबा जी ने कहा कि जाओ अपनी माता जी को बुलाकर लाओ। माता आ गई तो साधु ने कहा कि तू ही इसको लिटा दे। बुढ़िया ने मंगल देवता का स्मरण किया और लड़के को औंधा लेटा दिया और उसकी पीठ पर अंगीठी रख दी। कहने लगी कि महाराज अब जो कुछ आपको करना है वो कीजिए, मैं जाकर अपना काम करती हूँ। साधु ने लड़के की पीठ पर रखी हुई अंगीठी में आग लगाई, उस पर भोजन बनाया। जब भोजन बनकर तैयार हो गया तो साधु ने बुढ़िया से कहा कि अब अपने लड़के को बुलाओ, वह भी आकर भोग ले लगा ले। बुढ़िया कहने लगी, यह कैसे आश्चर्य की बात है, उसकी पीठ पर तो आपने आग लगाई थी और उसी को प्रसाद ग्रहण करने के लिए आप बुला रहे हैं। क्या यह संभव है कि अब भी आप उसको जीवित समझते हैं? आप कृपा करके उसका स्मरण भी मुझको न कराइए और भोग लगाकर आप चले जाइए। साधु के अत्यंत आग्रह करने पर बुढ़िया ने जो ही मंगलिया कहकर आवाज़ लगाई, त्यों ही दूसरी ओर से मंगल दौड़ता हुआ आया। साधु ने लड़के को प्रसाद दिया और कहा कि माई, तेरा व्रत सफल हो गया, तेरे हृदय में दया है और अपने इष्ट देव में अटल विश्वास है, इसके कारण तुमको कभी कोई कष्ट नहीं होगा। तो आज मैंने आपको मंगलवार की कहानी सुनाई। अगर आपको यह पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह, धन्यवाद।